हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Class twelve chapter four MOVING CHARGES AND MAGNETISM के कोर सेशन में आप सबका स्वागत है। आज के सेशन में हम देखने वाले हैं torque acting on current carrying coil placed in uniform magnetic field. देख, जैसा आपको दिख रहा है ये दो मैग्नेट्स है, ठीक है, ये नॉर्थ पोल है और ये क्या है साउथ पोल, ठीक है, जो कि एक यूनिफॉर्म magnetic field बना रहे हैं और उसके बीच में जैसा कि आपको ये दिख रहा है पी क्यू आर एस ऐसी रेक्टेंगुलर कॉइल हमने रखी है, ठीक है। सबसे पहले तो आपको ये मालूम होना चाहिए force on current carrying wire, force ये आपको लिखना नहीं है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन बाद में लिख, लिखवाऊंगा। Force on current carrying wire placed in magnetic field, placed in magnetic field is equals to F bar is equals to I L bar cross B bar. ये हमने ऑलरेडी एक बार डिस्कस कर लिया है, ठीक है। उसमें भी हमने इसका थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन किया था, थोड़ा सा ही, ठीक है, कोई बात नहीं, आज पूरा का पूरा फिर से डिस्क्राइब करने वाले हैं। तो लिखो, let a rectangular coil, let a rectangular coil of conducting wire, okay, of length L and breadth B, breadth B carrying current I, कितना करंट कैरी कर रही है I, carrying current I is placed, is placed in uniform magnetic field B, in uniform magnetic field B, ठीक है, as shown in the diagram. उसके बाद में आपको ये डायग्राम ड्रॉ कर देनी है। आपको अच्छी तरीके से डायग्राम समझ में आ रही है ना? ओके, अभी देखिए मैं करता हूँ force on P Q wire. बच्चों देखिए ये नॉर्थ और साउथ है, जिसकी वजह से magnetic field की डायरेक्शन कौन सी होगी, अच्छी तरीके से देखना। magnetic field की डायरेक्शन ये होगी, नॉर्थ टू साउथ। कैसी होगी? नॉर्थ टू साउथ, ठीक है। अच्छी तरीके से आपको समझ में आ रहा है ना? देखिए अभी ये जो इसको मैं फिर से यहाँ पर अगर ऐसा ड्रॉ करूँ तो ये जो है कॉइल, ये क्या है? पी क्यू आर एस, इसमें से इसमें करंट क्या जा रहा है? ऐसे। इसमें से करंट किस तरह जा रहा है? ऐसे। इसमें से करंट किस तरह जा रहा है? ऐसे। और इसमें से करंट किस तरह जा रहा है? ये ऐसे। ठीक है, ये करंट हो गया। ठीक है, ये लेंथ है कितनी? एल। ठीक है, और ये ब्रेड्थ कितनी है? बी। इतना समझ में आ गया। अब ये जो पी क्यू है इसमें करंट ऐसे जा रहा है। ठीक है, Magnetic FIELD की डायरेक्शन ऐसी है, इसके लिए भी Magnetic FIELD की डायरेक्शन ऐसी है, इसके लिए भी Magnetic FIELD की डायरेक्शन ऐसी है, और इसके लिए भी Magnetic FIELD की डायरेक्शन ऐसी है। इस डायरेक्शन Magnetic FIELD के डायरेक्शन को मैं लेता हूँ आई कैप। क्या ले रहा हूँ? आई कैप। तो यहाँ पर भी Magnetic FIELD के डायरेक्शन को आई कैप लेंगे, यहाँ पर भी आई कैप लेंगे और यहाँ पर भी आई कैप लेंगे। और करंट, करंट की डायरेक्शन को यहाँ पर मैं ले रहा हूँ जे कैप। ठीक है, यहाँ पर करंट की डायरेक्शन भी क्या हो गई? आई कैप। यहाँ पर भी करंट की डायरेक्शन यहाँ क्या हो गई? माइनस जे कैप। समझ में आ रहा है? और ये जो एस पी है उसमें क्या हो गई करंट की direction? Minus I cap, negative x direction में। ठीक है, इतना समझ में आया। तो एक देखिए पी क्यू जो वायर है उसमें करंट और Magnetic FIELD दोनों एक दूसरे से परपेंडिकुलर है। फिर आर एस में भी ऐसा ही है, सॉरी, लेकिन ये क्यू आर और पी एस उसमें ऐसा नहीं है, उसमें या तो करंट लेंथ के पैरेलल है या तो एंटी पैरेलल है। तो इसका मतलब यह है कि क्यू आर और पी एस उन दोनों पे कोई फोर्स नहीं लगेगा। फोर्स किस पे लगेगा? पी क्यू पे और इस पे। तो पी क्यू पे अगर हम सॉल्व करें तो फॉर्मूला क्या है? I L B sine 90। और डायरेक्शन की बात करें तो पहले आई की डायरेक्शन रखनी होगी जो कि है जे कैप। ठीक है, और फिर Magnetic FIELD की डायरेक्शन रखनी होगी जो कि है आई कैप। ठीक है, तो हमें क्या आंसर मिलेगा? I L B J cap cross I cap क्या होता है? माइनस के कैप होता है। क्या होता है? Minus K cap. What is this? This is a force on a P Q. सिर्फ अगर मैग्नीट्यूड की बात करें कितना फोर्स लग रहा है तो कितना आएगा? I L B. अभी देखिए माइनस के कैप का मतलब क्या है कि अंदर की ओर, यहाँ पर अगर मैं इंडिकेट करूँ तो इस पे अंदर की ओर ऐसे, नीचे की ओर ऐसे फोर्स लगेगा। कौन सी ब्रांच पे? इस पी क्यू वाली ब्रांच पे। कौन सी ओर लगेगा? नीचे की ओर। ठीक है, अब बात करते हैं क्यू आर ब्रांच की। किस ब्रांच की? Q R. Force on Q R branch is equals to, उसमें करंट कितना जा रहा है? आई, उसकी लेंथ कितनी है? बी, क्यू आर की। ठीक है ना, coil की हमने ब्रेड्थ ली है, लेकिन क्यू आर वायर की तो बी लेंथ हो गई और magnetic field B sine zero degree. अभी साइन जीरो डिग्री है इसलिए कोई हम डायरेक्शन का नहीं लेंगे, तो उस पर कितना फोर्स आया, जीरो न्यूटन। ठीक, अभी तीसरा फोर्स ऑन, ये पी क्यू हो गया, क्यू आर हो गया, अब आर एस की बात करते हैं। फोर्स ऑन आर एस कितना होगा, तो देखिए वो होगा I L B. ठीक है, फिर सॉरी फिर साइन 90 में लिख देता हूँ, साइन 90 और आई, आई की डायरेक्शन क्या है, माइनस जे कैप, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ minus J cap. Cross magnetic field की डायरेक्शन क्या है, आई कैप। पहले करंट की फिर magnetic field की, याद रखो पहले करंट फिर magnetic field. ठीक है, ओके। अभी sine 91, so what is the answer, I L B. और J cap cross I cap क्या होता है, माइनस के कैप, लेकिन यहाँ पर तो माइनस है इसलिए एक बार माइनस मैंने ये लिखा और ये माइनस के कैप लिखा। So what answer we got, I L B K cap. तो अगर इसका मैग्नीट्यूड देखें तो कितना आएगा, I L B और के कैप मतलब कि ऊपर की ओर आएगा बच्चों। देखिए आप पी क्यू में नीचे की ओर आता है तो इसमें किधर आएगा, ऊपर की ओर। ये फोर्स अगर एफ है तो ये फोर्स भी एफ ही होगा, मैग्नीट्यूड वाइज मैं बोल रहा हूँ। ठीक है, और फोर्स ऑन पी एस कितना होगा, force on P S will be equal to zero newton. तो देखिए दो फोर्स लग रहे हैं। ठीक है, अगर हम यहाँ से देखें, आप अच्छी तरीके से देखना बच्चों, यहाँ से, यहाँ से अगर हम देखें तो कुछ इस तरह दिखेगा ये। ठीक है, इस साइड पे फोर्स नीचे लग रहा है एफ, और इस साइड पे फोर्स कहाँ लग रहा है, ऊपर। ठीक है, और वो भी कितना है, एफ। ठीक, और उन दोनों के बीच में ये जो डिस्टेंस है यहाँ पर 90 डिग्री और यहाँ पर भी 90 डिग्री ही हम मान सकते हैं। तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो गया। तो सबसे पहले तो हम क्या बोलेंगे, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, देखो ये दो फोर्स है, तो इसका मतलब therefore net force, net force on coil is equals to zero newton. ये अच्छी तरीके से याद रखिए, नेट फोर्स कैसा होगा, zero newton. Okay, here Forces on PQ and QR तो नहीं, RS, RS are equal, opposite but non collinear. जब भी मैं लिखूं तो आप वीडियो फास्ट करके अगर लिखना चाहते हो तो डायरेक्टली लिख सकते हो। ओके, तो वो क्या जनरेट करेंगे? Therefore they will, they will generate couple, या तो they will form couple. Couple किसको बोला जाता है? दो फोर्स होते हैं, एक दूसरे से अपोजिट होते हैं, ठीक है, और नॉन कोलिनियर होते हैं। So they will generate couple and therefore it will generate, it मतलब couple, couple will generate torque. क्या जनरेट करेगा बच्चों? TORQUE. अभी TORQUE इज इक्वल्स टू क्या होता है? Force into perpendicular distance between forces. ठीक है, तो फोर्स का मैग्नीट्यूड कितना है? फोर्स का मैग्नीट्यूड है आई एल बी, ठीक है, इनटू, ये इनटू है, हाँ बच्चों, मैं, मैं मैग्नीट्यूड की ही बात कर रहा हूँ। परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखें तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है कितना? बी। तो चलो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ B. So what answer we got? I L B into B. ये स्मॉल बी ब्रेड्थ है, तो लेंथ इनटू ब्रेड्थ क्या हो गया बच्चों? Area. So tau is equals to I A B. कितना हुआ? आई ए बी। ओके, अभी पार्टी खत्म नहीं हुई। इफ कोयल हैव या तो हैज एन टर्न्स, ये जो हमें आंसर मिला ना बच्चों, tau is equals to I A B, ये किसके लिए मिला? वन टर्न के लिए, ठीक है, फॉर वन टर्न। तो एन टर्न्स के लिए कितना आंसर मिलेगा? Tau is equals to N I A B. कितना आंसर मिलेगा? एन आई ए बी। ठीक है, अभी एक बात, अ, आपको याद होनी चाहिए, अगर एन टर्न है तो मैं पहले आपको बोल दूंगी एन टर्न किस तरह।
यहाँ पर एन टर्न्स, ठीक है, ऐसे आपने अगर किसी कोयल को देखी होगी तो इस तरह टर्न्स होते हैं। कितने टर्न्स? एन टर्न्स। जितना भी टर्न हो गए उतना फोर्स जनरेट ज़्यादा होगा। Two F two F, three F three F, four F four F, तो एन एफ एन। समझ में आया कि नहीं? बस वही। अब, अब देखें, एक चीज़ मैं यहाँ पर और डिस्कस करना चाहता हूँ बच्चों। एक चीज़ हमने देखी थी क्या, कि ये लेंथ क्या थी, बी, ठीक है। एक फोर्स इधर लग रहा था कितना, एफ, और एक फोर्स इधर लग रहा था कितना, एफ। तो इस टाइम पर हमने tau is equals to force into perpendicular distance ऐसा किया था, ठीक है। लेकिन सोचो अगर ऐसा फोर्स लगा, ठीक है, ऐसा होगा ही पॉसिबल कि ये थोड़ी रोटेट हो गई, क्या हो गई, रोटेट हो गई। कितना रोटेट हो गई, थीटा। तो अगर हम यहाँ इसका एरिया वेक्टर निकालें, ठीक है, तो ये एंगल भी कितना हो जाएगा, थीटा, ठीक है। और ये जो एरिया वेक्टर है, मैं आपको अच्छी तरीके से बोल दूं किसका है, कोइल का, वो यहाँ ये कौन से है, magnetic field, तो उनके बीच में कितना एंगल बनाएगा, थीटा। लेकिन ये देखिए, ये लेंथ अगर बी थी, पहली वाली लेंथ ये बी थी, तो ये लेंथ तो बी ही रहेगी, ये लेंथ कितनी रहेगी, बी। और यहाँ पर जो फोर्स लग रहा था वो फोर्स भी नीचे की ओर ही लगेगा, एफ, ठीक है। मैंने भले ही ऐसा स्मॉल एरो ड्रॉ किया है, लेकिन मैग्नीट्यूड तो वैसा ही रहेगा, कितना, एफ, ठीक है। लेकिन इस सिचुएशन में, कौन सी सिचुएशन में, इस सिचुएशन में कि जिसमें फोर्स यहाँ पर एफ लग रहा है, यहाँ पर एफ लग रहा है, तो अब टॉर्क कितना, तो ये बी है ना बच्चों, सोचना अच्छी तरीके से, ये अगर थीटा है, ठीक है, मैं थोड़ा सा क्लियर करके लिखता हूँ, ये थीटा, तो ये होगा 90 माइनस थीटा, ठीक है, ये 90 है तो ये भी क्या होगा, थीटा, ठीक है। तो मैं एक ट्रायंगल ड्रॉ करता हूँ बच्चों, अच्छी तरीके से देखना, हाँ। ये अगर बी है, ये अगर थीटा है, तो ये क्या होगा, अगर आप ज्योमेट्री अच्छी जानते हो तो डायरेक्टली बोल सकते हो, ये बी साइन थीटा होगा और थीटा के पास वाला है वो क्या होगा, बी कॉस थीटा। तो कहने का मतलब क्या है कि अभी इन दोनों फोर्स के बीच में कितना परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, इतना। ये अगर थीटा है तो इतना परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, और वो क्या है, बी साइन थीटा, ठीक है। तो यहाँ पर टॉर्क इज इक्वल्स टू क्या होगा, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस बिटवीन फोर्सेस, between forces. तो इसीलिए मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ torque is equals to force into क्या होगा, बी साइन थीटा। ठीक है, फिर से लिखे, फोर्स का फॉर्मूला क्या था, I L B into B sine theta. ठीक है, अभी I L B और मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ length into breadth into B into sine theta. ठीक है, so tau is equals to क्या मिला हमें, I A B sine theta. ठीक है, और, अ, यहाँ पर अगर एन टर्न्स ले, for N turns, for N turns, ठीक है, क्या होगा, tau is equals to N I A B sine theta. ठीक है, तो ये रियल TORQUE है। ठीक है, क्योंकि इसमें हम स्पेशलिटी पुट करते हैं कि अगर थीटा इक्वल टू 90 होगा, ठीक है, if theta is equals to 90, जो कि पहला केस था, कोइल ऐसी थी तो उसका एरिया वेक्टर यहाँ होगा और magnetic field कुछ हिस्सा होगा, तो उन दोनों के बीच में कितना एंगल होगा, 90। तो थीटा इक्वल टू 90 होगा तो tau is equals to maximum torque, और वो कितना है, एन आई ए बी। कई कई बार बच्चों कैसा रखा जाता है, मैं आपको एक थोड़ा सा बोलूं कि मैग्नेटिक जो कोर होते हैं ना, ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल, ठीक है। पहले जब कोइल इस तरह थी, ठीक है, तो ये जो magnetic field lines आ रही है उसके साथ एरिया वेक्टर कितना एंगल बनाएगा, 90। ठीक है, सोचो अब कोइल ऐसी हो गई तो ये magnetic field लाइन जो आ रही है ना, ये वाली मैं जो भी ड्रॉ कर रहा हूँ एरो के साथ, इसके साथ वो कितना एंगल बनाएगी, 90। तो कहने का मतलब क्या है, अच्छा अगर कोइल ऐसी है तो यहाँ पर ये जो magnetic field लाइन आ रही है उसके साथ ये जो एरिया वेक्टर है वो कितना एंगल बनाएगा, 90। तो कहने का मतलब क्या है कि हर बार यहाँ पर ऐसे में थीटा is equals to आपको क्या मिलेगा, 90। तो हर बार आपको TORQUE is equals to सिर्फ एन आई ए बी ही मिलेगा। तो कई कई बार ऐसा किया जाता है, जो हम आगे गैल्वेनोमीटर पढ़ने वाले हैं ना, उसमें जो कोइल होती है वह इस तरह होती है। ठीक है, तो TORQUE का फॉर्मूला अभी हमने क्या पढ़ा, tau is equals to N I A B sine theta. अगर हम इसको, आ, एक और मैं लिखना चाहूंगा, ये जो N into I into A है ना, ये है M, B sine theta. आप बोलोगे सर ये एम कहाँ से आ गया? कई कई बार इसे म्यू भी बोला जाता है। ये जो एम है ये है मैग्नेटिक मोमेंट। क्या है बच्चों ये M? Magnetic moment of coil. ठीक है, किसी भी कॉइल का एरिया उसके करंट के साथ मल्टीप्लाई कर दो। Magnetic moment is equals to area into current, area into current. Current कितना फ्लो होता है उतना ही वो, हाँ, वो एरिया उसके साथ मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको क्या मिलेगा, मैग्नेटिक मोमेंट। ठीक है, कई बार उसको म्यू से भी डिनोट किया जाता है। अब अगर बच्चों हम इस साइन थीटा को हटाना चाहते हैं और टाउ बार लिखना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं यहाँ ऐसा लिखूंगा M bar cross B bar. B bar लिखना भूल गया, टेंशन मत लीजिए, बी बार लिख दिया। चलिए समझ में आया कि नहीं अच्छी तरीके से आपको? ठीक है, तो इतना TORQUE लगता है। एम का मतलब क्या हुआ, एन आई ए, भूलना मत, एन आई ए बार। तो magnetic moment is a vector quantity. कैसी क्वांटिटी है? Vector, vector quantity. और उसके यूनिट के बारे में अगर हम बात करें तो उसका यूनिट होगा, अच्छा देखिए एन का कोई यूनिट नहीं होता, करंट का यूनिट होता है एम्पियर और एरिया का यूनिट होता है metre square, area metre, ampere metre square, sorry. ठीक है, समझ में आया आपको अच्छे तरीके से? इसको एक या दो बार डिराइव करके देखिए, आपको अच्छी तरीके से आ जाएगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। And in the next lecture we are going to discuss some example on this and the next topic. Okay, thank you and नमस्कार।